चमोली के नंदा नगर विकासखंड में दस दिनों तक चलने वाली गनपती महोतसव का गनेश चतुरदसी के पर्व पर आज भगवान गनेश की प्रतिमा को बिसरजन के साथ ही बिधिवत समापन हो गया नंदा नगर विकासखंड इस्तित नंदा किनी नदी और चूफलागार नदी के तट पर भगवान गनेश की प्रतिमा बिसरजन के साथ ही महोतसव का समापन हुआ भगवान गनेश की सुभायात्रा में हजारों की संख्या में श्रधालू जुटे इस जुराण नदी के उफान को देखते हुए सुरक्षा की द्रिष्टी से पुलिस और SDRF की टीम भी मौके पर पैनाद रही बता दे के चमूली के लंदा नगर शेत्र में गनेश श्यतुर्दी के अफसर पर दस दिनों तक भगवान गनेश की प्रतिमा इस्थापित कर बजन संध्या का आयोजन किया जाता है जिसका गनेश श्यतुर्दसी के अफसर पर विसरजन किया जाता है आज गनेश प्रतिमा बिशरजन के अफसर पर हजारों के संख्या में सोभा यात्रा में शेत्र के अलग-अलग गाउं से शिधालू जुटी इंडिया पोस्ट नियूस के लिए चमूली से देविंदर रावत की रिपूर्ट